हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल स्वादिष्ट चूल्हा में। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ chilli mushroom की रेसिपी। तो chilli mushroom जो हमने बनाया है, oyster mushroom का जो हमने यहाँ पर chilli mushroom बनाया है, तो ये oyster mushroom है। 300 ग्राम के आसपास जो है oyster mushroom मैंने लिया हुआ है। तो ये देखिए, इसको मैंने धो लिया अच्छे से और धोने के बाद आधा घंटा जो है धूप में इसको सुखा लिया, जिससे सारा पानी इसका सूख चुका है अच्छे से। तो देखिए, इस तरीके से बारीक बारीक हाथों से हमने इसको काट लेना है। आप चाहें तो चाकू से भी जो है बारीक बारीक पीस इसके आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से बारीक पीस हमने इसको कर लिए हैं और साथ ही साथ यहाँ पे हमने शिमला मिर्च ली है, 2 छोटे टमाटर लिए हुए हैं और 4 फलियाँ लहसुन की ली हैं, थोड़ा अदरक और प्याज हमने यहाँ पे काट लिया है और हरा धनिया हमने यहाँ पे इसके लिए लिया हुआ है। 1 चम्मच हमें यहाँ पे कॉर्नफ्लोर चाहिए, मक्के का आटा। तो इसको हम जो है पानी इसमें इसका घोल के इसका पेस्ट यहाँ पे बना लेंगे। तो हमारा यहाँ पे बर्तन में जो है तेल गरम हो चुका है, ये हमने इसमें लहसुन ऐड किया और अब इसमें हम डालेंगे अदरक। तो बहुत ज़्यादा हमें नहीं करना है, बस कुछ कुछ सेकंड हमें इन्हें फ्राई करना है और डालते जाना। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म होना चाहिए और यहाँ पे आँच हमें जो है गैस की अपनी फुल रखनी है। तो अब यहाँ पे हम प्याज डाल लेंगे और बहुत ज़्यादा नहीं, बस आधा मिनट के आसपास हमें इसे फ्राई करना है। ये देखिए इस तरीके से। तो आज यहाँ पे हमारी फुल ही रहेगी। तो अब शिमला मिर्च भी यहाँ पे ऐड कर लेंगे। तो शिमला मिर्च को भी जो है बहुत ज़्यादा हमें यहाँ पे नहीं पकाना है, वही आधा मिनट के आसपास हमें इसमें जो है फ्राई करना है अच्छे से फुल फ्लेम में। और टमाटर यहाँ पे हम डालेंगे और अब हम डालेंगे यहाँ पे आधा मिनट पकाने के बाद सोया सॉस। 2 चम्मच यहाँ पे हमने सोया सॉस ऐड किया है, क्योंकि जो भी हमारे चाइनीज़ जो है फूड बनता है उनमें ये चीज़ें पड़ती हैं। और अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं सिरका। तो 1.5 चम्मच के आसपास यहाँ पे हमने सिरका डाला है और 2 चम्मच जो है हमने यहाँ पे सोया सॉस डाला हुआ है। और ये हमने 1 चम्मच इसमें टमाटो जो सॉस आता है वो डाला है, टमाटो केचप ये हमने डाला है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे अजीनोमोटो, क्योंकि जो भी हमारे चाइनीज़ फूड रहते हैं उनमें ये चीज़ें पड़ती हैं। तो थोड़ा हमने यहाँ पे अजीनोमोटो लिया है और ये नमक है। नमक जो है हमें हिसाब से डालना है, क्योंकि सोया सॉस में भी नमक होता है, तो एक साथ ही बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालना है। और ये जो हमने मक्के का जो हमने पेस्ट बनाया था कॉर्नफ्लोर का, वही अब डाल लेंगे और अब इसको हम एक आध मिनट जो है अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देख सकते हैं आप, 1 मिनट हो चुका है। और अब जो हमने मशरूम यहाँ पे अपने काटी हुई हैं वो मशरूम को हम इसमें डाल लेंगे।
ये देखिए, अच्छे से इस तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो मशरूम को पहले ही फ्राई भी आप कर सकते हैं, जिससे क्या है हमारा मशरूम जल्दी रेडी हो जाता है। ये देखिए, इस तरीके से हमने कर लिया। और अब हम यहाँ पे थोड़ी मिर्च जो है यहाँ पे ऐड कर लेंगे, लाल मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप लोग ऐड कर सकते हैं। तो अच्छे से हमें इसको मिक्स कर लेना है और 5 से 10 मिनट के लिए हमें इसे ढक कर रख लेना है। बीच में एक बार इसको हम चेक कर लेंगे कि हमारी जो है सब्ज़ी तैयार हुई नहीं हुई। तो मशरूम जो है पकने में बहुत ज़्यादा समय तो नहीं लेता है, तो मीडियम फ्लेम में 10 मिनट के आसपास इसको हम पका लेंगे। और अब ये हमारी यहाँ पे सब्ज़ी तैयार है। और बारीक हरा धनिया से जो है इसको हम जो है लास्ट में ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास बारीक प्याज है, हरे प्याज है, तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। तो ये हमारा बिल्कुल रेडी है chilli mushroom. तो कैसा लगा आप लोगों को मेरा वीडियो? अगर ये आपको रेसिपी पसंद आती है तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching.